हेलो मेरे class 12 के प्यारे प्यारे बच्चों, अब आप लोगों का एग्जाम आने वाला है सात तारीख को। Organic Chemistry की भयंकर डिमांड थी मार्केट में कि सर कुछ करो, हमको सारी name reactions पढ़ा दो, हमको कन्वर्जन्स बता दो। तो गाइज आज आप लोगों के लिए दो चीजें आ रही हैं। एक अभी शायद इस वीडियो के बाद में वो वीडियो आएगा, मैंने Organic Chemistry के लिए एक आठ घंटे का वन शॉट बना दिया है। क्या होता है, अलग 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 वीडियो से पढ़ने से अच्छा एक वीडियो में वन शॉट में आठ घंटे में पूरा Amines और Aldehyde Ketones Carboxylic Acid निपटा लो। सर निपटा लिया, आठ घंटे में निपटा लिया। आप 1.2x की स्पीड से देख लो, 1.5 की स्पीड से देख लो, तो हो सकता है कि आपका काम साढ़े पांच छह घंटे में निपट जाए। फिर आप मेरे tricks to convert organic chemical की रिएक्शंस की वीडियो देख लो, दो वीडियो हैं वो भी मैंने कंबाइन करके डाल दी है इस वीडियो के साथ, और एक ये अपनी वीडियो आ जाएगी name reactions वाली। Organic Chemistry का काम खत्म, एक दिन में Organic Chemistry खत्म होती है। फिर करना क्या है, फिजिकल केमिस्ट्री हार्डली छह घंटे का काम है और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी छह घंटे का काम है। दो दिन में काम खत्म हो जाएगा, तो भी तुम्हारे पास में पूरा का पूरा छह तारीख वाला दिन जो है वो बचेगा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं rosenmund reaction. Guys rosenmund reaction के अंदर आप लोगों को बेंजीन रिंग के ऊपर C double bond O C L ये लेना है, इसको हाइड्रोजन के साथ ट्रीट करना है in presence of palladium and BSO4, ये बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। This reaction is called as rosenmund reaction. मैं सारी रिएक्शंस को बहुत इजी फॉर्मेट में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। rosenmund के बाद आता है Stephen reaction. Guys Stephen reaction में आप R C triple bond N ले लीजिए, फिर आप इसका ट्रीटमेंट स्टेनस क्लोराइड और एचसीएल के साथ कराइए। देखो यहां पर मैंने पहले से मेंशन कर दिया है कि एक रिड्यूसिंग एजेंट है। रिड्यूसिंग एजेंट मतलब जो आपके कंपाउंड में हाइड्रोजन को ऐड कर दे। तो अगर आपको ये याद रखना है तो ठीक, वरना आप एरो के ऊपर S N C L two plus H C L लिख दो, काम खत्म हो जाएगा। अब क्या होगा, एक हाइड्रोजन इसमें और एक हाइड्रोजन इसमें ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा R C H N H और ट्रिपल बॉन्ड की जगह पे एक बॉन्ड हटके डबल बॉन्ड हो जाएगा। फिर आप, आप इसमें क्या करो, एसिडिक वाटर डाल दो, तो एसिडिक वाटर का जो ऑक्सीजन है वो कार्बन से कनेक्ट होके आर सी एच ओ बन जाएगा और इसके दो हाइड्रोजन इस एन एच के साथ कनेक्ट होके अमोनिया बन के बाहर हो जाएंगे। हमें इतना नहीं लिखना, हमें सिर्फ अल्डिहाइड बनाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Etard reaction. Guys Etard reaction का ये इजीएस्ट फॉर्म है। ये ईटार्ड रिएक्शन का मैं आप लोगों के लिए इजीएस्ट फॉर्म लेकर आया हूं। क्या करना है, टोल्यूइन लेना है, टोल्यूइन का रिएक्शन C R O two C L two के साथ कराना है। पहले स्टेप में कार्बन डाइसल्फाइड डालना है, दूसरे स्टेप में एसिडिक वाटर डालना है, आपको आपका बेंजल्डिहाइड मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगली केमिकल रिएक्शन, stephen के बाद अगली केमिकल रिएक्शन है Gattermann Koch reaction. Etard, Stephen, Rosenmund, और फिर अगली आती है गेटरमैन कॉच रिएक्शन। बेंजीन का ट्रीटमेंट कार्बन मोनोऑक्साइड और HCl के साथ करना है in presence of a Lewis acid. AlCl3 ले लो तो ये बेंजल्डिहाइड में आपको कन्वर्ट करके दे देगा। तो ये सारी रिएक्शंस आप लोगों की क्या है, अल्डिहाइड वाली है। अब देखो इसकी मैं एक ट्रिक बताता हूं। इटार्ड stephen रोज लेके गटर में गिरे। क्या आप लोगों को मेरी ट्रिक समझ में आई? क्या है मेरी ट्रिक? इटार्ड stephen रोज लेके गेट गटर में गिरे। नाउ इसका मतलब क्या, इटार्ड से इटार्ड रिएक्शन, stephen से stephen रिएक्शन, रोज से rosenmund रिएक्शन और गटर से गेटरमैन कॉच रिएक्शन। ये सारी रिएक्शन क्या करती है? ये सारी की सारी रिएक्शन आप लोगों को बेंजल्डिहाइड बना कर देती है। देखो rosenmund में बेंजल्डिहाइड बना, stephen में आपका अल्डिहाइड बना, इटार्ड में बेंजल्डिहाइड यानी आपका अल्डिहाइड बना, और गेटरमैन कॉच में भी आपका बेंजल्डिहाइड मतलब अल्डिहाइड बना। आगे बढ़ते हैं, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, ये मैंने ऐसे ही करा दी, इसके अंदर कोई अलग से करने की जरूरत नहीं। आपको मालूम है बेंजीन का ट्रीटमेंट अगर आप acyl chloride R C double bond O C L के साथ करोगे in presence of A L C L three, तो ये यहां से C double bond O, sorry मैंने उल्टा तोड़ दिया, ये यहां से सी एल हट जाएगा और ये जाकर ऐसा का ऐसा यहाँ अटैच हो जाएगा, तो बेंजीन के ऊपर C double bond O R यानी कि एक तरीके से कीटोन टाइप का फॉर्मेशन हो गया, ये कीटोन बन गया। देखो this is the formation of ketone, R C double bond O R. फिर गाइज ये two comma four D N P test का एक रिएक्शन है। ये रिएक्शन मैं इसलिए लेकर आया हूं क्योंकि बहुत सारी जगह पे डीएनपी टेस्ट पूछा जा सकता है, तो ये रिएक्शन आप लोगों को एटलीस्ट पता होनी चाहिए। ना इस रिएक्शन में क्या करना है, देखो आपके पास में यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ कुछ भी हो सकता है, आर एच कुछ भी हो सकता है। इसका ट्रीटमेंट आप एनएच बेंजीन के ऊपर टू कॉमा फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन बोलते हैं इसको, इसके साथ आप करो तो क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, ये ऑक्सीजन यहां से रिमूव हो जाएगा, आर सी और यहां पर एक सिंगल बॉन्ड या डबल बॉन्ड पर ऑक्सीजन हटके नाइट्रोजन आ जाएगा, आ गया नाइट्रोजन मेरे प्यारे बच्चों। और फिर ये पूरा का पूरा एज it is यहां पर आपको कनेक्टेड दिखाई देगा, ये ऐसा का ऐसा आपको यहां पर पूरा कनेक्टेड दिखाई देगा। ये बन गया तुम्हारा two comma four DNP, direct attachment वाली रिएक्शन है, कोई खास चिंता करने वाली बात नहीं है। ये एक बार आप Amines चैप्टर में या Aldehyde Ketones Carboxylic Acid में सॉरी जाकर जरूर देख लेना, एक टेबल बना हुआ है, मैंने अभी जो वन शॉट डाला है ना आठ घंटे का, उसमें भी ये डिटेल में करा रखा है। ये रिएक्शन आपको ध्यान से देखनी है। फिर आता है क्लेमेंसन और वुल्फ किश्नर, वुल्फ किश्नर और क्लेमेंसन। तो ये दो जो केमिकल रिएक्शन है इनमें आप देखो प्रोडक्ट सेम है, हाइड्रोकार्बन।
क्लेमेंसन के अंदर आप आपके अल्डिहाइड या कीटोन का ट्रीटमेंट जिंक मरकरी अमलगम के साथ करते हो इन प्रेजेंस ऑफ HCl, तो यहां पर ये CH2 बन जाएगा और H2O बाहर हो जाएगा। एक प्रकार का रिड्यूसिंग एजेंट ही मान लो आप इसको। Zinc mercury amalgam in presence of HCl एक प्रकार का रिड्यूसिंग रिएजेंट है। दो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ वाटर बन के बाहर हो गए, बचे हुए दो हाइड्रोजन कार्बन के साथ जुड़कर हेलो अपना हाइड्रोकार्बन बना दिया। अब वुल्फ किश्नर क्या बोलता है? वुल्फ किश्नर ने अल्डिहाइड कीटोन का ट्रीटमेंट हाइड्राजीन के साथ करा, यहां से दो हाइड्रोजन इसके ऑक्सीजन को लेके बाहर हो गए। अब यहां पर ये वाला नाइट्रोजन इस कार्बन पर अटैच हो गया, ये बन गया N, NH2, C पर दो बॉन्ड ऑलरेडी है। आपने इसका ट्रीटमेंट KOH के साथ करा हीट करके, तो क्या हुआ, ये दोनों नाइट्रोजन N2 बन के बाहर हो गए और ये दोनों हाइड्रोजन इस पर जाकर अटैच हो गए। ठीक है, तो clemmensen reduction और वुल्फ किश्नर रिडक्शन हाइड्रोकार्बन बनाता है। ठीक है, ठीक है, इसकी ट्रिक क्या याद रखेंगे? इसकी ट्रिक याद रखेंगे क्लेमेंसन है वुल्फ किश्नर, क्लेमेंसन है वुल्फ किश्नर। सर इसका मतलब क्या है? एच ई बता दो। एच ई मतलब हाइड्रोकार्बन, मतलब आपको दोनों के अंदर हाइड्रोकार्बन बनाना है, आपको दोनों के अंदर प्रोडक्ट में हाइड्रोकार्बन बनाना है, बस इतना ध्यान रखना। ठीक है, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं। ओ iodoform reaction. Now guys iodoform reaction is a very important reaction जो आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछे जाने का चांसेस होता है। तो देखो आयोडोफॉर्म रिएक्शन के अंदर आपको एक R C double bond O C H three, देखो यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो तुम्हारा अल्डिहाइड तो इसके अंदर शायद ना आए, लेकिन जो कीटोन होता है, कीटोन के अंदर इस सी डबल बॉन्ड ओ वाले कार्बन से एक मिथाइल ग्रुप होना कंपलसरी है। यहां आर कुछ भी हो सकता है लेकिन ये मिथाइल ग्रुप होना कंपलसरी है, तो ही आयोडोफॉर्म या हेलोफॉर्म काम करेगा। तो आपने R C double bond O C H three ले लिया, इसका थ्री मोल्स ऑफ आयोडीन के साथ in presence of strong base reaction कराया तो आपको सी एच आई थ्री मिलेगा। This is your iodoform. बस ये रिएक्शन है। इसके बाद ये, ये और ये याद करना हो तो करो, नहीं करना हो तो मत करो। बस आप एक कीटोन ले लो R C double bond O C H three, इसका ट्रीटमेंट आयोडीन के साथ करो इन प्रेजेंस ऑफ बेस और आयोडोफॉर्म बना दो। बस वो N A I, R C O O N A और सी एच थ्री याद करना हो तो ठीक, अदरवाइज उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। कैनिनजेरो रिएक्शन उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखती, कोई पूछी नहीं जाती, पर फिर भी देख लेते हैं। आपके पास में यहाँ पर दो अल्डिहाइड या कीटोन हो सकते हैं, आप उसको कंसंट्रेटेड KOH के साथ जब आप ट्रीट करोगे तो यहां पर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, इसको प्लीज थोड़ा ध्यान से पढ़ने की कोशिश करेंगे। ये KOH का हाइड्रोजन जाकर इस ऑक्सीजन पर जुड़ जाएगा, समझ में आ रही बात मेरे प्यारे बच्चों को? और यहां से एक हाइड्रोजन जाकर इस कार्बन पर जुड़ जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका अल्कोहल। अब यहां पर बच्चा C double bond O, C double bond O, एक बॉन्ड ये रहा, वो रहा एक बॉन्ड हाइड्रोजन से, और ये ओ के जाकर दूसरा बॉन्ड यहां पर बना लेता है। तो इस तरीके से आप लोगों को कैनिनज़ारो रिएक्शन होती हुई नजर आती है। दिस इज वेरी इजी, कोई ज्यादा खास इंपॉर्टेंस नहीं है इस रिएक्शन का, लेकिन कैनिनज़ारो आपको पता होनी चाहिए। अगली आती है Hell Volhard Zelinsky reaction. Hell Volhard Zelinsky reaction, इस रिएक्शन के अंदर आपका फंक्शनल ग्रुप और अल्काइल ग्रुप पे कोई असर नहीं पड़ता है। वो अल्काइल ग्रुप यानी वो कार्बन जो फंक्शनल ग्रुप से डायरेक्टली अटैच्ड होता है, यहां पर उस पर सब्स्टिट्यूशन होता है। तो क्या करना है, आपने R C H two C O H ले लिया in presence of halogen. Halogen आप यहां पर क्लोरीन या ब्रोमीन लेंगे, रेड फॉस्फोरस की प्रेजेंस में हीट करो और दूसरी स्टेप में पानी डाल दो। तो ये जो सेकेंड नंबर वाला ये जो कार्बन है, यानी जो आपके फंक्शनल ग्रुप के कार्बन के जस्ट जुड़ा हुआ कार्बन है, उस पर एक हेलोजन जाकर अटैच हो जाएगा, खत्म, कुछ भी नहीं करना है। फिर हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की के बाद गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन होती है। ये रिएक्शन करनी हो तो करना, नहीं करनी हो तो छोड़ देना, पर अगर अच्छे मार्क्स लेकर आना चाहते हो, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हो, तो मैं चाहूंगा ये रिएक्शन आप करें। क्या करना है इसके अंदर देखो, बेंजीन रिंग से C double bond O, C double bond O, NH जुड़ा हुआ रहता है। आपने इसको KOH के साथ ट्रीट करा तो यहां पर क्या हुआ, यहां से H और यहां से OH वाटर बन के बाहर हो गए, और ये पोटेशियम ने नाइट्रोजन के साथ में बॉन्ड बना दिया, ये बन गया NK, N पर नेगेटिव चार्ज, K पर पॉजिटिव चार्ज। अब हमने इसको एक अल्काइल हैलाइड के साथ ट्रीट करा तो ये पोटेशियम और ये KX बन के केमिकल रिएक्शन से बाहर हो गया और ये अल्काइल हैलाइड नाइट्रोजन से जुड़ गया, तो अब ये बन गया NR। अब मैंने इसको NaOH के साथ ट्रीट करा 2 मोल्स, तो क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चों, पहले केस में, पहले केस में यहां से ONA जाकर इस कार्बन से जुड़ गया, मतलब यहां से नाइट्रोजन और अल्काइल ग्रुप दोनों बाहर हो गए, नाइट्रोजन और अल्काइल ग्रुप दोनों यहां से बाहर हो गए, ये यहां से भाग गए, और NaOH के ONA ने एक इस कार्बन पर और दूसरे वाले के ONA ने इस वाले कार्बन पर अटैक करके ONA ONA बना दिया। और क्या हुआ सर, बाकी का क्या हुआ होगा, तो ये तुम्हारा R, ये तुम्हारा N, ये तुम्हारा R, ये तुम्हारा N, और बेटा ये NaOH के दो हाइड्रोजन बचे हुए होंगे क्योंकि दो मोल्स हैं, ये H2 कंबाइन हो गया तो ये बन गया RNH2, तो ये बन गया तुम्हारा प्राइमरी अमाइन। तो गैब्रियल थैलीमाइड आपको अमाइन बनाकर देता है, प्राइमरी अमाइन बनाकर देता है। अच्छी रिएक्शन है, मेरे को दिखी, मुझे लगा आ सकती है, इसलिए मैंने लिखवा दी। हैप्पी बर्थडे, नहीं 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 नहीं, हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन एक स्टेप में होती है रिएक्शन, बुक में बहुत मोटी और लंबी दे रखी है, वो करने की जरूरत नहीं। हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन भी आपको प्राइमरी अमाइन बनाकर देता है। आपके पास में एक अमाइड होगा R C double bond O N H two, इसका ट्रीटमेंट स्ट्रॉन्ग बेस और ब्रोमीन के साथ करोगे तो आपको प्राइमरी अमाइन मिल जाएगा। देखो कितनी इजी कर दी मैंने आप लोगों के लिए रिएक्शन। आखिरी वाली होती है सेंडमेयर रिएक्शन। सेंडमेयर रिएक्शन में आप लोग सब जानते हो कि आपको सबसे पहले यहाँ पर एक एनिलीन लेना होता है। एनिलीन का ट्रीटमेंट जब आप N A N O two और एच सी एल के साथ करते हो एट 273 से 278 केल्विन, तो यहाँ पर बेंजीन के ऊपर N2 पॉजिटिव और X नेगेटिव बन जाता है। ये हो गया तुम्हारा डायजोनियम, बेंजीन डायजोनियम हैलाइड। अब आप उसको CuCl और HCl के साथ ट्रीट करोगे तो क्लोरोबेंजीन, CuBr HBr के साथ ट्रीट करोगे तो ब्रोमोबेंजीन, CuCN और KCN के साथ ट्रीट करोगे तो साइनोबेंजीन। ये सेंडमेयर रिएक्शन में आते हैं। इसके अलावा और कोई रिएक्शन सेंडमेयर में नहीं आती। इसको अगर आपने वाटर के साथ ट्रीट करके फिनॉल बना दिया तो वो सेंडमेयर का पार्ट नहीं है। सेंडमेयर के ये तीन ही पार्ट है और वो स्टार्टिंग वाला पार्ट है। ये से ये करके ये बना लो बेंजीन डायजोनियम हैलाइड, फिर बेंजीन डायजोनियम हैलाइड को इसके साथ ट्रीट करके आप ये वाला प्रोडक्ट बना सकते हो। ठीक है, कोई दिक्कत मेरे प्यारे बच्चों? तो टोटल आप लोगों को मैंने जितनी name reactions पढ़ाई हैं ये आप ठीक तरीके से कर लीजिएगा। तो यहां पर आप देखो गैब्रियल का हैप्पी बर्थडे, यहां पर एक ट्रिक याद रखो, गैब्रियल का हैप्पी बर्थडे, ये दोनों गैब्रियल थैलीमाइड और happy birthday Hofmann bromamide degradation आपको Amines के लिए यूज करनी है। मतलब अगर आपको यह पता चल गया कि हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन और गैब्रियल थैलीमाइड में अमाइन बनता है, तो आपको अगर रिएक्शन ना भी याद हो, आप प्रोडक्ट में अमाइन लिख के तो आ सकते हो, कुछ नहीं से कुछ तो बेहतर है, इस तरीके से। तो गाइज अब आज मेरी तरफ से आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट तो मैं करवा चुका था ऑलरेडी जीसी 3.0 में। अब आपने जो जो मेरे से रिक्वेस्ट करी थी, रिक्वायरमेंट डाली थी, मैंने वो भी सब करा दिया है। तो now I wish you all the best and I hope आप लोग बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, अपने पेरेंट्स को और मुझे प्राउड करेंगे। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, भूल मत जाना यार, एग्जाम देने के बाद में बताना एग्जाम कैसा गया, रिजल्ट आने के बाद बताना। एंड अपने मृत्युंजय सर को याद रखना, ऐसा ना हो जाए कि मृत्युंजय सर को तुम भूल जाओ, क्योंकि ये साल जो तुम्हारे साथ में बिताया है 21-22, ये मेरी लाइफ का बहुत खराब साल था। कुछ अच्छे मोमेंट्स भी आए, कुछ बुरे मोमेंट्स तो बहुत ही बुरे मोमेंट्स आए, कुछ अच्छे मोमेंट्स भी आए, लेकिन वो सब आपके साथ ही आए हैं, तो आपके साथ सब शेयर किया हुआ है। तो आपका जो बैच था वो मेरे लिए एक सपोर्टिंग बैच था। मतलब अभी तक जितने बैचेस पढ़ा है उसमें आपका बैच सबसे बेस्ट रहा है, क्योंकि आपने जितना सपोर्ट किया उतना शायद बाकी लोगों को मौका नहीं मिला मुझे सपोर्ट करने का। तो thank you so much for that. मैं आपके साथ में हमेशा हूँ and keep sharing our channel Gravity Circle. ये आपका भी चैनल है, आपका चैनल है, तो आपको इसको शेयर करना अपने टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के जूनियर्स के साथ, अपने स्कूल मेट्स के साथ, अपने कोचिंग के दोस्तों के साथ। And all the best for your exam. 7 तारीख को रॉक कर देना, मैं आपके साथ में हूँ। सी यू.